हम जानते हैं कि दो की घात चार क्या होता है। तो दो की घात चार यानी कि हमें शुरू करना है एक से और हमें दो को चार बार गुणा करना है। तो यहाँ पर एक से शुरू करते हुए हमें यहाँ पर दो को चार बार गुणा करना है। तो ये होता है दो की घात चार। तो ये बराबर हो जाएगा यहाँ पर एक गुणा दो गुणा दो गुणा दो गुणा दो, यानी ये हो जाएंगे कुल सोलह। तो यहाँ पर हमें पता चल रहा है कि दो की घात चार बराबर है सोलह के। लेकिन अब मैं जानना चाहता हूं कि ऋणात्मक घात क्या होती है। तो यहाँ पर अगला उदाहरण मैं लेता हूं कि समझो हमें दिया गया है दो की घात दो की घात ऋण चार, तो ये क्या होगा? तो इसे देख के ऐसा लगता है कि दो की घात चार अगर सोलह है तो दो की घात ऋण चार शायद ऋण सोलह हो। लेकिन एक मिनट, ज़रा अच्छे से देखें तो यहाँ पर हम बात कर रहे हैं घात की। तो जब हम दो की घात चार की बात करते हैं तो इसका मतलब यह है कि एक से शुरू करना है और हमें दो को चार बार गुणा करना है। तो उसी तरह से अगर हम इस ऋणात्मक घात को देखें तो जो ऋणात्मक घात है वो धनात्मक घात के बिल्कुल विपरीत है। तो धनात्मक घात अगर कहती है कि हमें दो को चार बार गुणा करना है, तो ऋणात्मक घात का मतलब यह होगा कि हमें दो को चार बार विभाजित करना है। तो यहां पर दो की घात ऋण चार का मतलब यह है कि हमें यहां पर एक से शुरू करना है, एक से शुरू करना है और हमें दो को चार बार विभाजित करना है। तो दो को चार बार विभाजित करना यानी कि एक बटा दो से चार बार गुणा करना। तो यहां पर मैं एक बटा दो से चार बार गुणा कर देता हूं। तो ये बराबर बात हो जाएगी इसी के कि दो को चार बार विभाजित किया गया है। तो इसका कुल उत्तर हमें मिल रहा है यहां पर, अंश में होगा ये एक और हर में आएगा हमारे पास सोलह, तो ये हो जाएगा एक बटा सोलह। यहां पर चाहें तो हम इसे ऐसे भी देख सकते थे कि ये जो है हमारे पास दो की घात दो की घात ऋण चार, इसमें अगर हम देखें तो यहां पर हमें अंश में तो एक ही मिल रहा है पर हर में हमें मिल रहा है दो की घात चार। तो दो की घात ऋण चार को हम इस तरीके से भी देख सकते हैं कि ये है एक बटा एक बटा दो की घात चार। तो ऋणात्मक घात का मतलब ये है कि हम इसे एक बटा धनात्मक घात के रूप में लिख सकते हैं। तो यहां पर ये बराबर हो जाएगा एक बटा हर में हमारे पास दो की घात चार, जो होता है यहां पर हमें एक से शुरू करना है और दो को चार बार गुणा करना है। तो यहां पर यह हो जाएगा दो की घात चार। तो इसका कुल उत्तर हमें मिल रहा है एक बटा यहां पर है हमारे पास सोलह। तो किसी भी संख्या की ऋणात्मक घात का मतलब यह है कि हमें एक बटा उस संख्या की धनात्मक घात लेनी है।
उदाहरण के तौर पे समझो अगर मैं यहाँ पर लेता हूँ तीन की घात ऋण तीन, तो ये दरअसल बराबर होगा एक बटा एक बटा तीन की घात तीन की घात तीन के, और तीन की घात तीन होता है तीन गुणा तीन गुणा तीन, यानी ये होता है सत्ताईस। तो ये यहाँ बराबर आ जाएगा, ये होगा एक बटा सत्ताईस के। चलो कुछ और उदाहरण लेते हैं। तो यहाँ पर अगला उदाहरण मैं लेता हूँ ऋण दो की घात ऋण दो की घात ऋण तीन। तो यहाँ पर हमारा जो आधार है वो भी ऋणात्मक है, तो हमें डरने की कोई ज़रूरत नहीं है। हमें सिर्फ सबसे पहले ये ऋणात्मक घात को धनात्मक घात में बदलना होगा। तो वो हम कैसे करते हैं? तो ऋणात्मक घात जब भी दी गई हो तो यहाँ पर इसे हम बराबर लिखते हैं एक बटा एक बटा धनात्मक घात के। तो यहाँ पर जो आधार है वो वही रहेगा जो है ऋण दो, बस इसकी जो घात है वो धनात्मक हो जाएगी, वो हो जाएगी यहाँ पर तीन। तो इसका जो उत्तर होगा यहाँ पर अंश में है हमारे पास एक और हर में जो है, हर में हमारे पास आएगा यह है ऋण दो की घात तीन, यानी कि हमें यहाँ पर एक से शुरू करना है और ऋण दो को तीन बार गुणा करना है। तो यहाँ पर ऋण दो को हमें एक, दो और तीन बार गुणा करना है। तो ये हमें बराबर मिलेगा, यहाँ अंश में हमारे पास एक और हर में हमारे पास आ जाएगा यह एक गुणा ऋण दो गुणा ऋण दो गुणा ऋण दो, तो ये हो जाएगा कुल ऋण आठ, जिसे हम बराबर लिख सकते हैं यह है ऋण एक बटा आठ। चलो एक आखिरी उदाहरण लेता हूं। तो यहां पर मैं उदाहरण लेता हूं, समझो कि पांच बटा आठ की घात ऋण दो। तो जैसा कि हमने बात की थी कि आधार कुछ भी हो, जब भी ऋणात्मक घात है तो सबसे पहले तो उसे एक बटा धनात्मक घात के रूप में लिखना है। तो यहां पर हम इसे लिखेंगे कि ये बराबर है, ये होगा एक बटा हर में हमें लिखना है धनात्मक घात, तो ये हो जाएगा पांच बटा आठ की घात दो। तो इसे हम हल कर सकते हैं, तो ये बराबर होगा यहाँ पर एक बटा हर में हमारे पास पाँच का वर्ग बटा आठ का वर्ग, तो पाँच का वर्ग होगा पच्चीस बटा आठ का वर्ग होगा चौंसठ, और एक बटा पच्चीस बटा चौंसठ दरअसल बराबर होता है चौंसठ बटा पच्चीस के। अब चौंसठ बटा पच्चीस को दरअसल हम लिख सकते हैं कि ये है आठ बटा पाँच का वर्ग। अब अगर तुम देखो तो यहां पर है हमारे पास पांच बटा आठ की घात ऋण दो, जो दरअसल हमें बराबर मिल रहा है आठ बटा पांच की घात धन दो। तो यानी कि हमें अगर किसी भी संख्या की ऋणात्मक घात चाहिए तो दरअसल हम इस संख्या का व्युत्क्रम ले सकते हैं और उसकी घात को हम धनात्मक लिख सकते हैं। तो उसी तरह से अगर हम यहाँ पर देखें, यह है दो की घात ऋण चार, तो यहाँ पर जो आधार है उसका मैं व्युत्क्रम ले लेता हूँ। तो ये दरअसल बराबर होगा, इस आधार का व्युत्क्रम ले लेता हूँ, दो का व्युत्क्रम होगा एक बटा दो और इसकी घात जो है अब ऋण चार से मैं धन चार लिख सकता हूँ, तो इसकी घात हो जाएगी चार। तो दो की घात ऋण चार दरअसल बराबर है एक बटा दो की घात चार के। तो इस वीडियो में हमने जाना ऋणात्मक घातों के बारे में।